तो आज हम बात करेंगे Closed set के बारे में। तो Closed set क्या होता है, पहले उसकी Definition देखेंगे, फिर कुछ पॉइंट्स देखेंगे और उसके बाद में examples करेंगे। A set S is called closed if it contains all its limit point, यानी अगर इसके limit पॉइंट का सेट लें तो वो एस का सबसेट हो जाए। ठीक है, यानी ये जो है ना अपने सारे limit पॉइंट को कंटेन करता हो तो हम कहेंगे कि एस क्या है, हमारा Closed set है। तो यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है कि if S dash subset of S then S is closed where S dash is the set of limit points. तो इसी को हम ज़्यादातर इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम इस सेट के क्या करेंगे, limit पॉइंट्स फाइंड आउट करेंगे और फिर देखेंगे कि वो सेट का सबसेट है क्या नहीं है। तो Example देखते हैं। Example number one, S is equals to natural number, और हम जानते हैं कि इसका सेट ऑफ limit पॉइंट्स क्या होता है, वो फाइव आता है। क्यों आता है फाइव? जैसे यहाँ पे वन टू, तो इसका हमें एक ऐसा नेबरहुड मिल जाएगा जिसका इंटरसेक्शन अगर हम इसके साथ लें अदर देन वन, तो ये हमें क्या मिल जाएगा, फाइव मिल जाएगा। जबकि limit पॉइंट की Definition क्या है कि हमें नॉन एम्प्टी मिलना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम limit पॉइंट की Definition देख चुके हैं, तो अब यहाँ पे limit पॉइंट की Definition नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पे एस डैश क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और फाइव हमारा सबसेट होता है नेचुरल नंबर का। फाइव हमारा हर एक सेट का सबसेट होता है, तो यहाँ पे नेचुरल नंबर का भी सेट सबसेट होगा। तो यहाँ से क्या मिल गया, एस इज क्लोज्ड, यानी सेट ऑफ नेचुरल नंबर क्या होगा, क्लोज्ड होगा। अब यहाँ पे S is equals to Q, second example देख लेते हैं। इसका अगर हम एस प्राइम निकालें तो हमें क्या मिलेगा, आर मिल जाएगा, क्योंकि इसका हम अगर कोई भी नेबरहुड लें, जैसे अगर हम रे-, रेशनल में एलिमेंट ले रहे हैं, इसका हम नेबरहुड लेते हैं A plus delta intersection Q minus singleton A, तो ये हमेशा नॉन एम्प्टी आएगा। क्यू का लें या फिर हम क्यू कॉम्प्लीमेंट लें, क्योंकि limit पॉइंट के लिए हम कहाँ से पॉइंट लेते हैं, आर से लेते हैं। तो यहाँ पे हम आर का कोई भी एलिमेंट लें, ठीक है, तो यहाँ पे हम जानते हैं कि A comma infin A comma delta A plus delta, ये हमारा क्या है, एक ओपन इंटरवल है, और हमेशा ओपन इंटरवल में इनफाइनाइटली मैनी रेशनल्स होते हैं और इनफाइनाइटली मैनी इरेशनल्स होते हैं। तो यहाँ पे इनफाइनाइट इरेशनल्स होंगे, इनफाइनाइट रेशनल्स होंगे। तो अगर हम ए इसमें से कोई भी एलिमेंट लेते हैं, ठीक है, अगर हमने ये रेशनल लिया तो रेशनल इंटरसेक्शन रेशनल्स के साथ लेंगे, तो इसके अलावा हमें ये और भी एलिमेंट्स रेशनल मिलेंगे। और अगर ये इरेशनल हुआ तब भी हमें इसमें रेशनल्स मिल जाएंगे, तब भी ये हमेशा नॉन एम्प्टी रहेगा। और रेशनल्स हमें किस तरह से मिल जाएंगे कि अगर हमें कोई भी ये दो पॉइंट मिले, इसके बीच में हम एक रेशनल फाइंड आउट कर लेते हैं या फिर दो रेशनल फाइंड आउट कर लेते हैं। जैसे हमने ए और बी इसके अंदर दो रेशनल फाइंड आउट कर लिए, तो ए प्लस बी ये भी हमारा एक रेशनल होगा और ये हमारा क्या होगा, ए और बी के बीच में होता है, मीन वैल्यू है, ठीक है, तो ये भी इसमें आ जाएगा। और फिर हम क्या करेंगे, इसको सी कंसीडर कर लेंगे, तो A plus C by two लेंगे, ठीक है, A plus C by two, ये सी से लेस हो जाएगा, ए से ग्रेटर हो जाएगा, तो ये भी इसमें होगा। इस तरह से हम क्या करते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे, तो ये इनफाइनाइटली मैनी रेशनल्स मिल जाएंगे। तो ए चाहे हमारा रेशनल हो चाहे इरेशनल हो, इसके अंदर हम दो रेशनल नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं, और दो रेशनल नंबर जब हम फाइंड आउट कर लेंगे तो ये प्रोसेस अपनाएंगे, ठीक है। तो उसका जब हम ये भी सारे रेशनल्स आएंगे और क्यू में तो हमारे सारे रेशनल्स होते हैं, तो क्यू के साथ जब हम इंटरसेक्शन लेंगे तो ये सारे रेशनल्स आ जाएंगे, तो ये सेट हमारा कभी भी एम्प्टी नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये हुआ कि एस डैश एस प्राइम जो है वो हमारा पूरा का पूरा आर आएगा, यानी हर एक पॉइंट are का limit पॉइंट होगा, और आर जो है वो सबसेट नहीं होता है क्यू का, क्योंकि क्यू सबसेट है आर का, ठीक है, और आर इसका सबसेट क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें इरेशनल्स हैं और इसमें इरेशनल्स नहीं है। तो this implies that S is not closed, तो एस हमारा क्लोज्ड नहीं है। यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर तीसरा देख लेते हैं, S is equals to one by N, N belongs to natural numbers. इसका ड्राइव सेट निकालेंगे, यानी एस प्राइम, ये क्या आएगा हमारा सिंगलटन ज़ीरो आएगा, यानी इसका जो limit पॉइंट होता है वो सिर्फ और सिर्फ ज़ीरो होता है, इसके अलावा कोई भी इसका limit पॉइंट नहीं होता। इसके limit पॉइंट पर हम डिस्कस कर चुके हैं, limit पॉइंट जब हमने पढ़ा था तो हमने वहाँ पे इसके limit पॉइंट को डिटेल में सॉल्व किया था, ठीक है। तो यहाँ पे एस प्राइम जो है वो हमारा क्या आएगा, सिंगलटन ज़ीरो, और सिंगलटन ज़ीरो जो है वो एस का सबसेट नहीं है, क्योंकि इसमें कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। वन बाई एन ज़ीरो के इक्वल नहीं हो सकता किसी भी नेचुरल नंबर के लिए, ठीक है। तो एस हमारा, यानी इसका एक limit पॉइंट ऐसा मिल गया जो इसका सबसेट नहीं है, तो एस हमारा क्लोज्ड नहीं है। लेकिन अगर हम इसमें यूनियन ले लें सिंगलटन ज़ीरो, ठीक है, तो ये सेट हमारा क्लोज्ड हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जब हमने यूनियन नहीं लिया तो हमारे इसको क्लोज्ड नहीं कहेंगे। अब हम बात करते हैं इस सेट के बारे में, ये जो open set है A comma B is not closed, ठीक है, ये क्लोज्ड नहीं हो सकता। अब यहाँ पे ये क्लोज क्यों नहीं होगा, क्योंकि ए भी हमारा limit पॉइंट है और बी भी limit पॉइंट है, यानी अगर हम एस प्राइम निकालें तो वो आएगा ए कॉमा बी, और ये सबसेट नहीं हो सकता एस का, जहाँ पर हमने इसको ए कॉमा बी लिया है, क्योंकि इसमें ए और बी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ए पे हमने इसको क्लोज कर दिया इन्फिनिटी पर ओपन, तो ये हमारा एक closed set होगा। तो ये ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर कहीं पर अगर ये ओपन वाला ब्रैकेट यूज़ किया जाए तो वो हमारा जो है हमेशा नॉट क्लोज्ड ही आए, वो क्लोज्ड भी हो सकता है। यहाँ पे एक एग्जांपल है ए कॉमा इन्फिनिटी, ठीक है। इस तरह से minus infinity comma B is a close set, जहाँ पर ए हमारा रियल नंबर कोई भी हो सकता है और बी हमारा कोई भी रियल नंबर हो सकता है। लेकिन अगर हम दोनों तरफ ओपन कर दें ए कॉमा इन्फिनिटी तो नॉट क्लोज्ड, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इन्फिनिटी जो है वो आर में होता ही नहीं है, ठीक है। जब इन्फिनिटी आर में नहीं होता है तो हमें इसका, इसका लिमिट पॉइंट होने से कोई भी दिक्कत नहीं होगी, चाहे ये लिमिट पॉइंट हो चाहे ये लिमिट पॉइंट ना हो। तो ये हमारा क्या है, क्लोज्ड है। तो इस तरह से हम Closed set निकाल सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।